इस खुली जगह के शांत माहुल में रिलाक्स करना कितना अच्छा लगता है मांट हैमिल्टन के एस्ट्राउनमर्स ने चोटे से मीटियोर की जलक देखी है और लगता है वो नौथ वेस्ट की तरफ बढ़ रहा है क्या बात है बैन मैंने सोचे मैं एक्सेलेरेट बनकर कैस्पर की उस बगर शब में जाऊंगा और एक डबल चीज बगर ले लूँगा पर शायद में जा नहीं पाऊंगा बेन येलो स्टोर एक बहुत ही कूल जगे है तो यहां रुको और इसकी कद्र करो ग्वेन ठीक कहती है और हमें खाना भी यही पर मिल जाएगा ग्रब वर्म्स प्रोटीन से भरपूर और इन्हें अगर तुम टमैटो पेस्ट के साथ क्रिल करो तब तो यह मैं मदद कर सकूँ मेरे बर्गर में चली चलेगी यह हुई ना समझदारी की बात अगर यह मैं क्या बन गया हूँ बिल्कुल हीरो वाला पोज है मजाग उडाती हो यकीन नहीं होता मैं एक नया हीरो हूँ और जब एक नया एलियन आया है तो क्या पता सेखड़ो और भी आ सकते हैं बस वो इस वाले की तरह बेकार नहीं होना चाहिए तो क्या लगता है यह क्या करता होगा यह तो आग भी नहीं हो गलता हो सकता है मैं आखों से फ्वीज करने वाली रेस छोड़ सकूँ जब यह प्लिज जोड़ के लिए बिसेग करने लोगा नागे लुए घ्रुए वूँए गराणिस दॉच्टी घ्रुच्टी सकता है अगरी जोड़ अटोल सबी मैं तो गूँए यह ट्लैज करने वाले मैं एक ग्लास्टी खरता है जोगे दूह जरुटी सकता है ठीज है इस एलियन को यहां से जाना होगा तुम्हारा मतलब भी डगना होगा जड़ा दूसरी तरफ से सोचो तुम उस मेटियोर की तरफ जा रहे हो वो यह कितना बड़ा है और जिन्दा भी तुम्हार मगर बद्बुदार मुझे लगा यह बेन की बद्बु है क्योंकि वो तीन दिन से नहीं नहाया गलत चार दिन हो गए जश्ट मनाव वो आ गए हैं अपनी पूरी शान के साथ मुझे उनके हुकम का इंतजार है कान हो तुम लोग रिलाक्स हम लड़ने नहीं आएं सारे विलन्स पहले यही कहते हैं और बाद में हमारे टुकडे कर देते हैं एक घमंडी पृत्वी वासी मैंने सुना है यहां ऐसे ठेर सारे लोग हैं या भरशाय थे और यहां एक निबूरियन पिलो रोटा भी है कम से कम पता तो चला तुम कौन हो इसका यहां होना उन महान शक्स का कोई इशारा होगा उनका अंदाज निराला है ना निराला है उस निराली शक्स की जै हो पर तुम घर से कुछ ज्यादा ही दूर हो ठीक कहा ना मैंने तुम नहीं जानते मैं कितना करीब हूँ पर अब तुम्हारे पास लोटने के लिए कोई जगे नहीं बची है हमारे महान शक्स ने पिछले हवते तुम्हारा प्लैनेट तबाह कर दिया सब लोग चुप रहो वो मुझ से बात कर रहे है मुझे कुछ नहीं सुनाए दे रहा सिर्फ मैं इनकी भाषा बोलता हूँ महान शक्स कह रहे है कि अगली पूनम से पहले तुम्हारा प्लैनेट तबाह किया जाएगा तुम काफी लग्की हो मुझे ऐसा नहीं लगता नहीं, ये दरसल एक बेहद अनूखत जुर्बा है रुको, अभी दिखाता हूँ ये फिर वही बोरिंग आडियो विज्वल दिखाएगा जब से इस महान शक्स ने हमारे हर एक प्लैनेट को तबाह किया तब से हम इनके पीछे-पीछे हर प्लैनेट पर और हर गैलक्सी में जाने लगे जरा इनकी तिखनीक देखो ये अपने अंगों को प्लैनेट की कहराई में डाल देते हैं उसे अंदर से सराते हैं और उसे खा जाते हैं ये यहां भी ऐसा करने वाला है? बिलकुल, तुम्हारे शहर मित्ती में मिल जाएंगे, तुम्हारे समंदर सूख जाएंगे, पहाड गिर जाएंगे और तुम्हारी इस दुनिया का पूरी तरह अंत हो जाएगा जश्ट मनाओ, जश्ट मनाओ, जश्ट मनाओ मुझे ऐसा नहीं लगता बेन, अब ठीक है बेन! बेन! इस वर्ष ने मुझे अचानक एक नए ऐलीन दे दिया जो सिर्फ इदर उदर लुड़कता रहता है बिल्कुल गलत बात सही कहा, तुम इस बात की फिक्र मत करो कि कोई बड़ा सा बदमाशाया है जो पृत्वी का नाम और निशान मिटा देगा चुकि ये गलत बात नहीं है पेड बदल रहे हैं हमें जल्दी से उस पहाड पर वापस जाकर उसे तबाह करना होगा इससे पहले की वो सब कुछ तबाह करें वो, जब हम पहाड पर से गिरे थे तब तो ये नहीं थे न? नहीं, तब तो हमें ज़रूर याद रहता उस बड़े टिक का जहर पूरे इलाके को म्यूटेट कर रहा है अब ये गंदी चिप-चिपी चीजे मुझसे दू ले जाओ मैं डूपने वाली हूँ बेन, क्या तुम्हें नहीं लगता हीरो बनने के लिए ये बिल्कुस सही वक्त है? कोशिस जारी है, लेकिन अगर में कोई और बेकार सी चीज़ बन गया तो कम ओन, मुझे हीरो बनाओ कम ओन, मुझे जल्दी हीरो बनाओ बेन तुम्हें सच मुझे और ज्रन की सक्सरूरत है ये तो तग आफ वार खिलने जैसा है और स्टिक गट्लीक से सबक सिखाना है पक्रायाना ये क्या था लगता है इस प्लैनेट का एक हिस्सा तबाह होने ही वाला है हाँ, हाँ, मैं समझता हूँ क्या कहा इनोंने ये चाहते हैं कि हम इनकी महानता का असर देखें और इनकी भयारक शक्ति को अपना काम करते देखें ये यलो स्टोन में जहर फैलता जा रहा है ये शोर कैसा था? लगता है ओड़ फेत्फुल फटने वाला है क्या पता उस टिक का जहर और किस किस तरह की तबाही मचाएगा मैं जरा इस चक्कर लगाकर आता हूँ मुझे वो बुजर्ग आदमी और वो नन्ही लड़की दिखाई पड़ रहे हैं मगर वो किस पर सवारी कर रहे हैं तुम्हें पस वो किन ताकत दिखाता हो अब हटो या मरो उस महान शक्स की महान ताकत का असर देखे बगर हर गिस नहीं सोरी मगर ऐसा हर गिस नहीं होने वाला रुको मैं उसे अभी बंद कर देता हो तुम्हें क्या कर रहे हो आप दोनों को उतार रहा हो ये फ्लाइ अकेले फ्लाइ करेगा है हाँ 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 बखरोने आकेल को कहा आए भोग या प्पाद एरा जबादे ओया आहाँ बचाओँ Ben! बचाओँ यह क्या? ओ, नो! मुझे इंस्ट्रक्शिन मनुल मिलना चाहिए था कम ऊन जो जो तो ओ को से खाय है analyze अब में लैंड करने वाला हूँ यह कर चाह रहा है बिब बिब हमें जहां से निकालो मैंने कभी ऐसा इंटर गैलेक्टिक अक्सिडेंट नहीं देखा क्या किसी को लिफ्ट चाहिए यह जितना खाता है उतना बड़ा हो जाता है तो फिर फो राम्स उसकी डायेटिंग करवाएगा ठीक है एक गया नो बाकी है ओके मैं आर गया यह तबहाँ नहीं हो सकता अब तुम्हारे प्लैनेट के तबाह होने का वक्त आ गया है और साथ ही तुम तिलनों का भी तुम्हारे पास दूसरा प्लैन तयार तो है ना इस सब का हूं क्या करेंगे भला इससे पहले कि महांच सक्स तुम्हारे प्लैनेट को साफ करते तुम्हें उन्हें साफ करना होगा नामुम्किन मैं उस चीज के पहर साफ नहीं करूंगा वो जैसा कहते हैं वैसा करो अभी के लिए यह कहते हैं इन्होंने हमें मिस किया इसमें हवारे करती नहीं है महांच सक्स प्लीज हमें माफ कीजिए हमें माफ कीजिए हमें माफ कीजिए इससे भी गंता कुछ हो सकता है चीज स्पेस कीडे वक्त निकलता जा रहा है और एलियन्स भी मैंने सब ट्राइगर लिया सारे के सारे तो नहीं बिलकुल नहीं मैं फिर से वो बॉल जैसी चीज नहीं बनूंगा और क्या पता ऐसा होगा भी या नहीं तुम मत करो खोशिश और हो जाने तो प्रित्वी को तबाह यह आइडिया मुझे क्यों नहीं आया यह टूट रहा है शायद किसी चीज में ट्रांसफॉर्म हो रहा है इनकी खूपसूर्ति इनका पावर इनका पस अब अंत खरीब है एक और फोशिश हो जाए अब मैं क्या करूं उन सब को हत्म करो वो स्केल्स उनके बीम्स डिफलेट करेंगे तोड़ा सा रोक एंड रोल हो जाए पकलिया हमला तुम एक बोलिंग बॉल की तरह हो शायद कैनन बॉल की तरह हो अच्छली डेनन बॉल्ट कहना बहत्र होगा तुम आवर दॉल दॉला बधर हो जाए डाइजेशन शुरू होने तो ये डाइजेस्ट करो जो जितना बड़ा है वो दिच्जोर से गिता है अब तो इसकी तपाही अंदर से शुरू करनी होगा को गीदो को करो नहीं हरुँ परर्ई lord इस करेंiral ज्ली 것도 अरर में उली करें माज़ करो दो बाही होगा झाल हम ऐम फज़िंद 오 क्राइफ महांगंदा उस दिख में से चिपचिपचीव के रही है चीक है लगता है अब तो मुझे नहना ही पड़ेगा कुछ नहीं महांशक्स हमेशा के लिए खामोश हो गये तुमने उन्हें तबाह किया नए महांशक्स की जय हो जय हो जय हो रहने भी तो यह लोग ज्यादा वफादार नहीं है ना हाँ मैं इसकी आदर डाल सकता हूं बिल्कुल सही मैं भूली गया तुम तो बस एक मामूली इंसानी नमूना हो हाँ आप ऐसा कह सकते हैं अपना बचा हुआ दिन एंजोई करो वैसे हम तो आने वाले कही दिनों तक इंजोई करने वाले हैं लगता है कि अब सब कुछ नॉर्मल हो रहा है तुम्हें याद दिलाते हुए अच्छा नहीं लग रहा है ग्वेन पर हमारा कोई काम नॉर्मल नहीं होता बहुत बढ़िया बैन हाँ आखिर मैंने प्रित्वी को जो बचा लिया लगता है यहां मेरा काम कट्म हुआ मैं और मेरी लंपी जबान हाँ बैन जड़ा देखो तो वहां ठीक से साफ नहीं हुआ है ओ नॉ झाल